आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ CLASSES का यूट्यूब चैनल पर। थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा। हाँ जी, आरसीएम की पूरी जानकारी देंगे आपको इस वीडियो में। हाँ जी, क्या क्या चीज़ें इस वीडियो में कवर करेंगे जरा एक बार देख ले। सर ये आपके पास बुक कौन सी है? भैया ये अभी हमारी नई लॉन्च बुक है जिसे हमने एक अप्रैल को ही लॉन्च करने वाले हैं, ठीक है ना। तो इसी बुक से मैं आपको आरसीएम पढ़ाने वाला हूँ, पूरी जानकारी देंगे। सर आरसीएम पढ़ते पढ़ते कौन कौन से चैप्टर्स का ध्यान रखना है? भैया देख लो, ये आरसीएम पढ़ते पढ़ते आपको लगभग सोलह चैप्टर्स का ध्यान रखना है कि भाई आरसीएम लाया क्यों गया, बेसिक प्रोविजंस क्या है, और सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर कि भैया फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाते समय, Balance Sheet फाइनलाइजेशन करते समय आरसीएम की किन किन बातों का ध्यान रखते हैं। तो हम आपको चैप्टर थ्री से ही स्टार्ट कराते हैं। तो चैप्टर थ्री के अंदर क्या होता है कि भाई यहाँ पर क्या है ना, एक प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है एक प्रोप्राइटरशिप फर्म का। अब आपका सबसे बड़ा क्वेश्चन ये होता है कि सर प्रोप्राइटरशिप फर्म के केस में जो पी एंड एल में खर्चे डले हुए हैं इसमें किस पे आरसीएम एप्लीकेबल है और किस पर आरसीएम एप्लीकेबल नहीं है। तो एक एक खर्चे को डिटेल में एक बार यहाँ पर चर्चा में लेते हैं। तो पहला खर्चा है रेमुनरेशन टू एम्प्लॉई। तो बताओ क्या इस पर आरसीएम आएगा? अरे नहीं सर, इस पर आरसीएम नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ। क्योंकि भैया शेड्यूल थ्री में क्लियर लिखा हुआ है कि भाई सैलरी के ऊपर कोई GST नहीं होता। जब सैलरी के ऊपर कोई GST नहीं होता, वो सप्लाई नहीं होती, सप्लाई नहीं होती तो उस पर आरसीएम की बात करेंगे ही नहीं। तो यहाँ पर हमने लिखा हुआ है कि भाई आरसीएम इसके ऊपर नहीं आएगा, ठीक है। दूसरा हम खर्चा खर्चा ले लेते हैं कि भाई हमने प्रोफेशनल फीस पेड करी किसी चार्टर्ड अकाउंटेंट को, क्या इस पर आरसीएम आएगा? भैया ये सप्लाई तो होता है लेकिन आरसीएम में इसे कवर नहीं किया गया, तो इस पर आरसीएम नहीं आएगा। इसी तरीके से हमारा एक खर्चा होता है कि भाई हमने एडवोकेट को लीगल फीस दी, तो भैया क्या इस पर आरसीएम आएगा? आंसर is yes. लेकिन इसकी कंडीशंस देख लेना नीचे। अगर लीगल फीस है, अगर क्या है लीगल फीस है, तो भाई लीगल फीस पर आरसीएम आता है, क्योंकि आरसीएम की एंट्री में लीगल फीस वर्ड ऐड करा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्या करा, इसे नीचे नोट्स दिए हुए हैं, नोट्स के अंदर क्यों आरसीएम आ रहा है, क्यों आरसीएम नहीं आ रहा, इन चीजों को भी डिस्कशन लिया है, ठीक है जी। इसके अलावा सर कन्वेंस चार्ज पे आएगा क्या? Answer is no. क्या सिक्योरिटी चार्जेज अगर आपने पे किए हैं क्या आएगा? Answer is yes, answer is yes. लेकिन कब आएगा कि आपने जो सिक्योरिटी सर्विस ली है किससे ले रखी है, इंडिविजुअल से ले रखी है और वो अनरजिस्टर्ड है और आप रजिस्टर्ड हो, तो आपको आरसीएम आएगा। तो आरसीएम कब लगता है कब नहीं लगता, ये बड़ा इंपॉर्टेंट डिस्कशन है। तो हमने इस वीडियो के अंदर हर खर्चे के सामने लिखा हुआ है इस बुक के अंदर हमने हर खर्चे के सामने लिखा हुआ है कि किस पर आरसीएम आएगा और किस पर नहीं आएगा। तो जब आप अपनी Balance Sheet फाइनल करें तो आप अपने पी एंड एल को यहाँ पर मैच कर लें। अगर कोई खर्चा हमसे छूट गया है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं, हाँ सर इस खर्चे को आपने कवर नहीं किया। इसी तरीके से हमने क्या करा है, एक जो हमारी कंपनी की Balance Sheet है, तो कंपनी की Balance Sheet में जैसे आपको पता है कि डायरेक्टर को सिटिंग फीस देते हैं, तो क्या उस पर आरसीएम आएगा? Answer is yes, answer is yes, उस पर आरसीएम आएगा, ठीक है ना। इसी तरीके से कंपनी के खर्चों पर किन किन खर्चों पर आरसीएम आएगा, किन किन खर्चों पर आरसीएम नहीं आएगा, और आएगा तो क्यों आएगा, नहीं आएगा तो क्यों नहीं आएगा, ये हमने यहाँ पर चर्चा के अंदर लिया है। यहाँ पर भी अगर आप देखोगे एडवोकेट पर आरसीएम है, सीए पर आरसीएम नहीं है। हाँ, अगर आपने गाड़ी ली है, अगर आपने गाड़ी किराए पे ली है तो उस पर भी आरसीएम है। तो यहाँ पर हमने क्या करा, एक एक खर्चे को जो कि किसी कंपनी के पी एंड एल में हो सकता है, किसी प्रोप्राइटरशिप फर्म के पी एंड एल में हो सकता है, उस पर हमने चर्चा करी है इस बुक के अंदर, ठीक है जी। अब इसके आगे की बात करते हैं। अब आप लोगों को ना कई बार ये कंफ्यूजन होती है कि सर कौन कौन सी सर्विसेज ऐसी हैं जिस पर आरसीएम लगता है। कई लोग मुझसे पूछते हैं कि सर मुझे बता दो कौन कौन सी सर्विसेज पे आरसीएम लगता है। तो हमने क्या करा है, सारी सर्विस की लिस्ट बनाकर आपको दे दी, सारी सर्विस की यहाँ पर लिस्ट बनाकर दे दी कि भाई किन किन सर्विसेज पर आरसीएम लगेगा, और, और साथ में हमने एग्जेम्पशन एंट्री भी लिख कर दे दी। भाई मान लो हो सकता है किसी सप्लाई पर आरसीएम है, लेकिन अगर वो सर्विस एग्जेम्प्ट हो गई, अगर वो सर्विस एग्जेम्प्ट हो गई तो टैक्स ही नहीं देना, तो जब टैक्स ही नहीं देना तो आरसीएम और एफसीएम कोई बात करेंगे ही नहीं। तो यहाँ पर हमने किन किन सर्विसेज पर आरसीएम लगता है ये भी लिखा, और उनके अंदर कौन कौन सी सर्विस एग्जेम्प्ट है और वो कौन कौन सी एंट्री से एग्जेम्प्ट है ये भी हमने डिटेल में डिस्कशन के अंदर करा है, ठीक है ना जी। हमने सीजीएसटी में भी और आईजीएसटी में भी किन किन सर्विसेज पर आरसीएम आता है और किन किन सर्विसेज पे एग्जेम्पशन है वो सारी यहाँ पर डिटेल में डिस्कशन करी है आपकी एग्जेम्पशन एंट्री के साथ। तो अगर आप ये वाली बुक को पढ़ते हैं, अगर आप ये वाली बुक को पढ़ते हैं तो आपके आरसीएम के सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। तो सर इस बुक का कंटेंट क्या है, इस बुक का कंटेंट क्या है, तो पहले हमने बता दिया आरसीएम क्यों आया, ये हमने बता दिया इस बुक के अंदर। हाँ सर ये तो हमारे को क्लियर हो गया। फिर बेसिक प्रोविजन बता दिए, फिर Balance Sheet पर आरसीएम कैसे लगेगा, किन किन आइटम पे लगेगा, पी एंड एल की वो बता दी। फिर जितनी सर्विस कवर थी नाइन थ्री में वो बता दी। फिर अगर कोई सर्विस फाइव थ्री में आईजीएसटी में आरसीएम था वो बता दिया। फिर हमने जो गुड्स, गुड्स के ऊपर भी आरसीएम होता है, जैसे कि लेट सपोज करो काजू है, ठीक है ना, काजू के ऊपर आरसीएम है, तो कुछ गुड्स ऐसे हैं जिस पर आरसीएम है वो भी बता दिया। एक कई लोगों को कंफ्यूजन होता है कि सर नाइन फोर का आरसीएम किस पर है, तो नाइन फोर का आरसीएम तुम्हें बता दूं प्रमोटर्स पर है, ठीक है ना, प्रमोटर्स पर है, रियल एस्टेट वालों पर है। नॉर्मल आरसीएम नाइन फोर में नहीं है तो उस पर कोई आरसीएम नहीं है। तो हमने इसे यहाँ पर डिटेल में डिस्कशन करा।
अब मुद्दा ये आता है कि भाई अगर आरसीएम लग रहा है तो क्या हमें रजिस्ट्रेशन कराना है? आंसर इज यस. तो हमने यहाँ पर डिस्कशन करा कब कराना है कब नहीं कराना। सर टाइम ऑफ सप्लाई क्या होगा ये डिस्कशन करा। अगर आप आरसीएम के अंदर कवर होते हैं तो आपको कुछ डॉक्यूमेंट इश्यू करने होते हैं, जैसे सेल्फ इनवॉइस हो गया, पेमेंट वाउचर हो गया, तो उसका डिस्कशन करा है। फिर पेमेंट ऑफ टैक्स कैसे करनी है, आईटीसी कब मिलेगा कब नहीं मिलेगा। लोगों को ये कंफ्यूजन है कि आरसीएम का जो आईटीसी होता है जब हम पेमेंट करते हैं तभी मिलेगा, लेकिन जब आप डीप पढ़ोगे तो बिना पेमेंट के भी कई बार आपको आरसीएम का आईटीसी मिल जाता है। तो हमने यहाँ पर इसे डिस्कस करा। फिर रिटर्न्स में आरसीएम को कैसे दिखाएंगे ये भी बताया। फिर क्या-क्या कंसिक्वेंसेज होंगे अगर आपने आरसीएम को फॉलो नहीं करा, तो हमने ये भी डिस्कशन करा। सर अब आप हमें, हमें ये बता दो ये बुक कैसे मिलेगी। इस बुक को लेने के लिए आपको कुछ नहीं करना, ये आपको स्कैनर दिखाई दे रहा है, ये आपको स्कैनर दिखाई दे रहा है, इस स्कैनर को स्कैन करके वीडियो पॉज कर दो, इस स्कैनर को स्कैन करके यहीं पर पेमेंट कर दो, ठीक है ना, और हमारी टीम को व्हाट्सअप कर दो, और हमारी टीम को व्हाट्सअप कर दो। सर कितनी पेमेंट करनी है? इकतीस मार्च तक पेमेंट करोगे तो इतनी करनी है, इकतीस मार्च के बाद पेमेंट करोगे तो दो सौ रुपये एक्स्ट्रा लगेंगे, अभी डिस्काउंट चल रहा है। तो फिर आपको व्हाट्सअप किस पे कर देना है भैया? इस पे पेमेंट करने के बाद आप हमारा नंबर नोट कर लो, वहाँ पर आप हमारे को व्हाट्सअप कर देना, आपको बुक आपके घर पर आ जाएगी। सर कोरियर चार्ज के कोई पैसे तो नहीं है अलग से? नहीं, कोरियर के कोई पैसे नहीं है, ठीक है ना। तो अभी डिस्काउंट चल रहा है तो फटाफट से इसकी पेमेंट कर दो, फटाफट से क्या कर देनी है भैया, पेमेंट कर देनी है इस वाले, ठीक है, स्कैनर पे। और अगर आपको दिक्कत आ रही है पेमेंट करने में तो आप हमारी टीम को व्हाट्सअप कर दो, वो आपको लिंक दे देगी, वहां पर पेमेंट कर देना। तो फटाफट से इस किताब को खरीद लो जिससे आपकी आरसीएम की पूरी जानकारी हो जाए। और आपको एक खुशखबरी और दे दूं, आरसीएम के ऊपर एक स्पेशल कोर्स ला रहे हैं, स्पेशल कोर्स ला रहे हैं जिसकी वैल्यू है ट्रिपल नाइन। ये कब से होगा? मंडे टू फ्राइडे होगा, मंडे टू फ्राइडे होगा, पांच क्लासेस करेंगे, ठीक है ना, शाम को सात बजे से नौ बजे तक, शाम को सात बजे से नौ बजे तक, ठीक है। उससे पहले इस किताब को खरीद लेना, क्योंकि इस किताब से ही पूरा जो एक सौ अड़तीस पेज है वो डिस्कस करेंगे, जिससे आपकी आरसीएम की नॉलेज बढ़ता जाए। तो अगर आपको इसमें भी रजिस्ट्रेशन कराना होगा तो फटाफट से इस कोर्स में भी रजिस्ट्रेशन करा लेना। और एकलव्य बैच तो आपने ले ही रखा है, अर्जुन कोर्स भी ले रखा है, अगर आपको कोई भी कोर्स वगैरह लेना है तो आप हमारी टीम से बात कर सकते हैं। और इस बार की मैगजीन हमारी धमाका मचाने वाली है, तो अगर किसी की मैगजीन एक्सपायर हो रखी है तो अपनी मैगजीन को रिन्यू करा ले। चलिए जी, इस वीडियो को यहीं पर क्लोज करते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। Thank you for watching.